आकाश मिसाइल सतह से हवा में मार करने वाली मिसाइल है, जिसकी मारक क्षमता 25 किलोमीटर है। इसका लॉन्च वजन 720 किलोग्राम, व्यास 35 सेंटीमीटर और लंबाई 5.78 मीटर है। आकाश मिसाइल लगभग 20 किलोमीटर की ऊंचाई तक ढाई मैक की स्पीड से अपने लक्ष्य को हिट कर सकता है। यह ट्रैक और पहिए वाले दोनों प्लेटफार्म से इसे दागा जा सकता है। जहाँ तक इसकी पेलोड कैपेसिटी के की बात है तो यह लगभग जो है एक डिजिटल प्रॉक्सिमिटी फ्यूज पचपन किलो का वारहेड इसके साथ लगा होता है, जो कि अपने लक्ष्य को पूरी तरह से हिट करने के बाद नष्ट कर देता है। मिसाइल का निर्माण रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन द्वारा किया गया था। इसमें रैम जेट प्रोपल्शन सिस्टम का इस्तेमाल किया जाता है, जिसके कारण यह बिना रुके निरंतर अपनी स्पीड बनाए रखता है। मिसाइल के पास अपनी पूरी उड़ान में अपना खुद का कमांड मार्गदर्शन होता है। इस मिसाइल में राजेंद्र एरे रडार का इस्तेमाल किया जाता है, जिसकी रेंज 60 किलोमीटर तक बताई गई है। एक साथ चौंसठ लक्ष्यों की पहचान कर सकता है तथा आठ टारगेट पर एक साथ अटैक करने की क्षमता देता है। साथ ही साथ हाल के दिनों में इसमें three D C R radar का भी इस्तेमाल किया गया है, जिसकी रेंज करीब सौ किलोमीटर तक है और यह एक साथ दो सौ से ज़्यादा लक्ष्यों को पहचानने की क्षमता रखता है। सेना की ज़रूरतों को ध्यान में रखते हुए आकाश मिसाइल के विभिन्न वेरिएंट बनाए गए हैं, जिसमें मार्क फर्स्ट मार्क फर्स्ट का जो परीक्षण उड़ान है वह मार्च उन्नीस सौ सत्तानवे तक इसे कंप्लीट कर लिया गया था। इसकी पहली परीक्षण उड़ान उन्नीस सौ नब्बे में आयोजित की गई थी। इस मिसाइल की एक्यूरेसी, इसकी क्षमता और इसके हिट करने की जो कैपेबिलिटी थी, वह बहुत ही एडवांस थी। पर मिलिट्री को क्या लगा कि जो है इसके वो एडवांस वेरिएंट पर भी काम होना चाहिए तो इसके एडवांस वेरिएंट पर भी काम शुरू हो गया। जिस वेरिएंट पर काम शुरू हो गया, इसके तीन वेरिएंट पर काम शुरू किया गया, जिसमें पहला मार्क फ़र्स्ट था, दूसरा आकाश फ़र्स्ट एस है, तीसरा आकाश प्राइम, चौथा आकाश एनजी। आकाश एनजी एक नेक्स्ट जनरेशन की एयर डिफेंस मिसाइल की श्रेणी में आती है। जहाँ तक आकाश फ़र्स्ट एस की बात है तो भारतीय सशस्त्र बलों को ऐसी मिसाइल की आवश्यकता महसूस हुई कि जो लक्ष्य को बड़ी सटीकता के साथ लक्षित कर सके। डीआरडीओ ने इसके उन्नत संस्करण को पेश किया, जिसका नाम आकाश फ़र्स्ट रखा गया। 25 मई और 27 मई 2019 को 30 किलोमीटर की मारक क्षमता के साथ आकाश फ़र्स्ट एस का परीक्षण किया गया, जो कि उड़ीसा से चांदीपुर में इसका टेस्ट किया गया। 60 किलोग्राम के पेलोड को ले जाने की इसमें क्षमता बताई गई। इसके साथ ही दूसरा सिस्टम जिसे आकाश प्राइम नाम, आकाश प्राइम को स्पेशली पहाड़ी इलाकों के लिए डिजाइन किया गया था। 27 सितंबर 2021 को डीआरडीओ ने आकाश प्राइम नामक मिसाइल के एक नए संस्करण का परीक्षण किया। इसने अपने पहली उड़ान में दुश्मन के विमान की नकल करते हुए मानव रहित हवाई लक्ष्य को रोका और उसे नष्ट कर दिया। आकाश प्राइम मौजूदा आकाश सैम पर आधारित थी। मिसाइल सटीकता को और बढ़ाने के लिए इसमें बेहद बेहद पहले से ताकतवर सीकर का इस्तेमाल किया गया है। आकाश प्राइम भारतीय थल सेना की आवश्यकताओं को ध्यान में रखते हुए इसको मॉडिफाई किया जा रहा है। इसी कड़ी में भारत ने इसका अब तक का सबसे एडवांस वेरिएंट आकाश एनजी के नाम से बनाया, जो कि नई डिजाइन के साथ थी तथा एक नेक्स्ट जनरेशन की सैम मिसाइल होने वाली थी। लगभग इस मिसाइल में जो है dual pulse solid rocket motor का उपयोग किया गया है और जिसके कारण इसकी रेंज वर्तमान 40 किलोमीटर से बढ़कर 70 किलोमीटर तक हो गई है। और इसका जो है रडार, ये मल्टी फ़ंक्शन रडार का इस्तेमाल किया जाता है, जो कि करीब करीब 200 किलोमीटर की रेंज आसानी से प्रोवाइड करा देता है। Akash NG quick reaction की टाइम को मैनेज करती है और हमले के लिए तुरंत तैयार हो जाती है। भारत और चीन 2020 में झड़प के बाद भारतीय सेना ने लद्दाख में वास्तविक नियंत्रण रेखा के पास अपने आकाश मिसाइल को तैनात किया है। और जहाँ तक इस मिसाइल के निर्यात के बारे में है तो इसमें फिलीपींस, बेलारूस, मलेशिया, थाईलैंड, संयुक्त अरब अमीरात, वियतनाम और आर्मेनिया ने आकाश मिसाइल प्रणाली को खरीदने में रुचि दिखाई है। धन्यवाद।